नमस्कार my dear students, मैं उदित गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Online Study Point में। साथियों देखिए, आज 5 april 2024 है बच्चों, और आज के जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं सारे हम इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। साथियों सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफ़ी सेलेक्टेड क्वेश्चन है आपके 2024 में जो भी आप एग्जाम देने जाएंगे उनमें ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, पक्का पूछे जाएंगे। और मैं आपको बता दूं कि पूरा रिवीजन भी कराता हूं, स्टेटिक जीके के भी आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन मैं यहाँ पर कवर करता हूं। लास्ट में आपको एक मैं शानदार आज पुरस्कार और सम्मान से रिलेटेड एक जीके का बहुत शानदार टॉपिक कवर कराऊंगा, जहां से एक से दो अंक आपके पक्के हो जाएंगे आने वाले एग्जाम्स में। चलिए स्टार्ट करते हैं प्यारे बच्चों, बिना किसी देरी के आज का हमारा है जबरदस्त Current Affairs का सेशन। ठीक है, वीडियो अच्छी लगेगी तो अपना सपोर्ट दिखाइए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिए बच्चों, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए इस संडे को मत भूलिएगा, शाम को सात बजे सारे बच्चे ध्यान से सुन लीजिएगा। संडे को शाम को सात बजे जनरल साइंस की महा मैराथन क्लास होगी, पाँच सौ क्वेश्चन का पूरा मैं सुपड़ा साफ कर दूंगा, काफी जबरदस्त क्लास होने वाली है। ठीक है, और डेली शाम को पाँच बजे आपकी जनरल साइंस की लाइव क्लास होती है, जिसमें पचास क्वेश्चन तो मैं कराता ही हूँ। चलिएगा, इसकी पीडीएफ फाइल आपको हमारे पीडी एप्लीकेशन पर मिल जाएगी बच्चों। इस वाले सेक्शन में जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, प्ले स्टोर में भी आप सर्च कर सकते हैं Online Study Point, और उसमें भी सर्च करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, स्कैनर दिया गया है, क्यूआर कोड को स्कैन करके ज्वाइन कर सकते हो। व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, अपना ये स्कैनर है, आप जो है साथी इसको भी ज्वाइन कर लीजिए। चलिए आज का मोटिवेशनल प्यारी सी लाइन देखते हैं आपके एनर्जी के लिए, आपके मोटिवेशन के लिए डेली। देखिएगा बहुत अच्छी लाइन है साथियों, उम्र थका नहीं सकती है, ठोकरें गिरा नहीं सकती हैं, अगर जिद हो जीतने की प्यारे बच्चों तो परिस्थितियां भी आपको कभी हरा नहीं सकती हैं। इस लाइन को आप दिमाग में बैठा लीजिए साथियों। इसलिए अगर आप एक बार जिद बना लिए, जुनून बना लिए कि अब हमें लक्ष्य पाना है, तो आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलकर रहेगी, आपको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन आपका जुनून होना चाहिए, चिंगारी होनी चाहिए आपके अंदर, आपको पढ़ाई करने का एक हौसला होना चाहिए, डेली संघर्ष करने की हिम्मत होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, चलिए ऑल एग्जाम्स के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। ट्रेंडिंग Current Affairs सबसे पहले देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे आपका daily current affairs सेशन। पहला और अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, आपकी स्क्रीन पर यह रहा। इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर के तैंतीसवें महानिदेशक कौन बन गए हैं साथियों? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों जे एस सिदाना को साथियों इनको बनाया गया है। कौन? इलेक्ट्रॉनिक्स और मैकेनिकल इंजीनियर्स का तैंतीसवां महानिदेशक। नाम याद रख लीजिएगा, आपके आने वाले क्वेश्चंस में, आने वाले एग्जाम्स में ये प्रश्न जरूर साथियों देखने को मिल सकते हैं। ठीक है ना, चलिए आगे देखते हैं। आगे देखते हैं वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में कार्गो प्रबंधन के मामले में कौन सा बंदरगाह भारत का प्रमुख बंदरगाह में से शीर्ष रहा है? याद रखिएगा पारादीप यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ये कहां स्थित है साथियों? ओडिशा के अंदर स्थित है राज्य। याद रखिएगा, कई बार पूछ लेता है एग्जाम में कि पारादीप बंदरगाह कहाँ स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीएसएफ प्रहरी 2.0 मोबाइल एप्लीकेशन ऐप को किसने लॉन्च किया है? किसने लॉन्च किया है दोस्तों? याद रखिएगा आपका यहाँ पर Ajay Kumar Bhalla, option C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, अब्दुल फतेह अल सीसी किस देश के तीसरी बार राष्ट्रपति बन गए हैं? तो आप सबको पता होगा मिस्र के राष्ट्रपति बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हमारा काफी अच्छा क्वेश्चन है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किस देश की सेना को डोनियर 228 विमान सौंप दिया है? उत्तर हो जाएगा गुयाना, यहाँ पर ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देखेंगे हमारा आज का काफी जबरदस्त इंपॉर्टेंट सेशन स्टार्ट हो रहा है। सारे बच्चे बहुत ध्यान से देखिएगा और डेली कहता हूं कॉपी पेन लेके बैठा करो माय डियर स्टूडेंट्स, ताकि आप नोट्स बनाया करो, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिएगा साथियों, आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके 2024 के जितने भी एग्जाम है। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी कहाँ लॉन्च की गई है? तो भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी ये लॉन्च की गई है आईआईटी बॉम्बे, तो इसका ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। बॉम्बे ने साथियों भारत की पहली घरेलू जो है कैंसर घरेलू जीन थेरेपी को लॉन्च किया है। और किसने लॉन्च किया है? राष्ट्रपति अपने भारत की महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी, जो कि कहाँ की हैं? ओडिशा की मयूरभंज की हैं, और एक कब भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति भी हैं ओडिशा, ठीक है। इनको हाल ही में किस देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है बताइएगा साथियों, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अभी अभी कुछ दिन पहले मैं आपको बताया था, द्रौपदी मुर्मू जी ने आईआईटी बॉम्बे में कैंसर के लिए लॉन्च कर दिया है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, आईआईटी बॉम्बे और टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल उसके सहयोग से ये जो है डेवलप किया गया है, ठीक है। और ये जो है कैंसर के खिलाफ हमारी लड़ाई में एक काफ़ी बड़ी अच्छी सफलता है, बहुत अच्छी बात है, हम सबके लिए गर्व की बात है, ठीक है बच्चों। चलिएगा अब यहाँ पर भारत का प्रथम से रिलेटेड Current Affairs डेली पढ़ाता हूँ बच्चों मैं आपको। आज मैं आपको स्टैटिक जीके का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, भारत में प्रथम महिलाएं, जो कि साथियों एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न आपको जरूर देखने को मिल जाएगा, भारत में प्रथम महिलाओं से रिलेटेड, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा एग्जाम में, आ, कॉपी पेन लेके बैठिए, ठीक है। देखिए भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी साथियों? प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति की बात हो रही है। विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष, किसी भी राज्य की विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष थी श्रीमती शन्नो देवी। अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला कौन थी? कल्पना चावला थी। पहली महिला केंद्रीय मंत्री कौन बनी थी? राजकुमारी अमृता कौर बनी थी। क्वेश्चन अगला आपसे पूछेगा, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू थी साथियों। किस राज्य की बनी थी? यूपी की बनी थी ये भारत की पहली महिला जो है राज्यपाल, ठीक है। नेक्स्ट, पहली महिला आईएएस कौन थी? अन्ना जॉर्ज थी प्रथम महिला आईएएस, आईएएस की बात हो रही है। और आईपीएस कौन थी? पहली महिला किरण बेदी थी। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी दोस्तों? उनका नाम है सुचेता कृपलानी। कौन बनी थी? सुचेता कृपलानी बनी थी। और ये यूपी की पहली भारत और यूपी की पहले महिला मुख्यमंत्री जो है बनी थी। पहली महिला सर्जन है डॉक्टर प्रेमा मुखर्जी, ठीक है। Daily current affairs रिवीजन कराता हूं, मैं सोचा आज स्टेटिक जी के कुछ अलग रिवीजन कराया जाए, एग्जाम में आपके यहाँ से प्रश्न कई बार देखने को मिलते हैं बच्चों, ठीक है। चलिएगा, हमारा अगला क्वेश्चन है देख, दोस्तों देखिए डीआरडीओ से रिलेटेड है। हाल ही में डीआरडीओ, इसका फुल फॉर्म जान लीजिएगा, किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। डीआरडीओ का फुल फॉर्म क्या होता है बच्चों, एग्जाम में आपके प्रश्न कई बार पूछ लेता है। डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research development organisation, defence research development organisation यानी भारतीय रक्षा अनुसंधान संगठन। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर याद रखिएगा D for Delhi, DRDO D for Delhi ऐसे याद रखिएगा, ठीक है। डी फॉर दिल्ली डीआरडीओ का हेडक्वार्टर है। इसरो का हेडक्वार्टर लेकिन आपका कहाँ है, बेंगलुरु के अंदर है। दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। डीआरडीओ को याद रखेंगे तो इसरो को आपको याद हो जाएगा, मैं बार बार ट्रिक के माध्यम से आपको याद कराता हूँ, ठीक है। तो डीआरडीओ ने किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण कर लिया है, अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण कर लिया है डीआरडीओ ने, ठीक है। चलिएगा, यहाँ पर साथियों आपको बता दें कि एक नई पीढ़ी का बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम को, इसको याद रखिएगा ओडिशा के तट से सफल परीक्षण किया गया है। और भारत के जो वर्तमान में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने साथियों इसमें जो है इस टेस्टिंग के लिए बधाई दी है, ठीक है। सतह से सतह पर जो है, सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है। प्रश्न एग्जाम में बनता है कि अग्नि प्राइम मिसाइल जिसका हाल ही में सफल परीक्षण हुआ है वो कौन सी मिसाइल है, सतह से सतह है, ठीक है, सरफेस से सरफेस है, ठीक है। चलिएगा, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अग्नि प्राइम डीआरडीओ ने हाल ही में सफल परीक्षण किया है, ठीक है साथियों। इसरो के बारे में आपको बता देता हूं। इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। डीआरडीओ को फुल फॉर्म मैंने हिंदी में गलत बता दिया था, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन इसका इंग्लिश में है, और इसरो का भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। इसरो भारत सरकार के अंतरिक्ष विभाग के अंतर्गत आने वाली अंतरिक्ष एजेंसी है जिसका मुख्यालय कर्नाटक शहर के बेंगलुरु में स्थित है, ठीक है। इसकी स्थापना जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ बासठ में परमाणु ऊर्जा विभाग के तहत किया था। इस विकास में प्रख्यात वैज्ञानिक डॉक्टर विक्रम साराभाई की बहुत बड़ी भूमिका थी इसको जो है स्थापित करने में, ठीक है। चलिएगा, इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष डॉक्टर एस सोमनाथ जो है वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष साथियों, और उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो का स्थापना किया गया था, ठीक है ना। 1969 में इसरो की स्थापना की गई थी। देखिएगा, पहला भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट था, इसरो ने इसको बनाया था और 19 अप्रैल उन्नीस सौ पचहत्तर को सोवियत संघ की मदद से इसको लॉन्च किया था। प्रथम भारतीय उपग्रह कब लॉन्च किया गया था, 1975 में, याद रखिएगा। सोवियत संघ वर्तमान में रूस की सहायता से इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। और पहला भारतीय निर्मित प्रक्षेपण यान था एस एल वी थ्री, इसका उपयोग उन्नीस सौ अस्सी में रोहिणी उपग्रह को प्रक्षेपित करने के लिए किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं साथियों। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे टाटा इंटरनेशनल का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? रिपीटेड क्वेश्चन है ये। तो राजीव सिंघल को साथियों टाटा इंटरनेशनल का जो है आपका नया एमडी नियुक्त कर दिया है, तो याद रखिएगा ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मैंने आपको कल बताया था आनंद सेन के इन्होंने जगह ली जो कि रिटायरमेंट हो गए हैं, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पर कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट नियुक्तियां साथियों अभी हाल ही में जो हुई हैं मैं रिवाइज करा देता हूं, इनको आप ध्यान से नोट करिए। माइक्रोसॉफ्ट ने हाल ही में साथियों पवन दाबुलुरी को विंडोज और आपका सरफेस दोनों को प्रमुख नियुक्त कर दिया है। हाल ही में भारत के लोकपाल के न्यायिक सदस्य के रूप में किसने शपथ ली है? ऋतुराज अवस्थी ने शपथ ली है। एक क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा आने वाले टाइम में, लोकपाल के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? अजय माणिकराव खानविलकर हैं। एक प्रश्न और नोट कर लीजिएगा, भारत के पहले जो लोकपाल अध्यक्ष थे वो थे पिनाकी चंद्र घोष। कौन थे? पिनाकी चंद्र घोष थे। दिनकर अस्थाना को गाम्बिया में भारतीय उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है। और हाल ही में साथियों यूएनडीआरआर का सहायक महासचिव कमल किशोर को नियुक्त किया गया है। और सदानंद दाते को साथियों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है, एनआई यानी कि नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का प्रमुख नियुक्त किया गया है। अभय ठाकर म्यांमार में भारत के राजदूत नियुक्त हुए हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौथा क्या है? काठिया गेहूं जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है किस राज्य से संबंधित है? अभी जीआई टैग के काफी सारे क्वेश्चन हो गए हैं, इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो आपके लिए बना दूंगा, ठीक है ना। तो काठिया गेहूं जिसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है साथियों, ये संबंधित है उत्तर प्रदेश से। अभी उत्तर प्रदेश के हाल ही में टोटल 69 जीआई टैग दिया गया है। उत्तर प्रदेश हाल ही में बन गया है भारत का पहला जीआई टैग, सर्वाधिक जीआई टैग पाने वाला राज्य यूपी बन गया, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिए काठिया गेहूं, इसको जीआई टैग दिया गया। बुंदेलखंड क्षेत्र का काफी प्रसिद्ध उपज है काठिया गेहूं, इसको जो है जीआई टैग यानी भौगोलिक संकेतक दिया गया है, ठीक है। चलिए अब जीआई टैग के बारे में आपको बता देता हूं साथियों। जीआई टैग से रिलेटेड देखिए एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको पता होना चाहिए। भारत में 15 सितंबर 2003 से लागू हुआ था और पहली बार जब यह लागू हुआ था साथियों तब यह दार्जिलिंग चाय को पहली बार जो है दिया गया था जीआई टैग। ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और अब तक भारत में लगभग भारत में अब तक लगभग 450 से अधिक जीआई टैग दिए जा चुके हैं, ये पुराना डाटा, ठीक है। इसका मुख्यालय जो है कहाँ है साथियों? तम चेन्नई के अंदर, तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई के अंदर जो है इसका मुख्यालय स्थित है। उत्तर प्रदेश से रिलेटेड बात हो रही है साथियों, उत्तर प्रदेश का राजधानी है क्या है? लखनऊ है, ठीक है। वर्तमान में यहाँ के मुख्य वर्तमान में यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं साथियों आपको सबको पता है योगी बाबा हैं, और यहाँ की जो वर्तमान में राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल हैं। लखनऊ में साथियों भारत की पहली एआई सिटी जो है बनने जा रही है। भारत की पहली एआई सिटी यानी कि आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी जो है ये बनेगी लखनऊ, ठीक है। तो ऑप्शन इसका इस ये पॉइंट भी नोट कर लीजिएगा, ठीक है बच्चों। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईपीएल इतिहास का दूसरा सबसे बड़ा टीम स्कोर किस टीम ने बनाया है? दूसरा, पहला किसने बनाया था मैंने आपको बताया, पहले नंबर पर है हैदराबाद, फर्स्ट नंबर पर हैदराबाद जिन्हें 277 रन ठोक दिए थे, ठीक है। अब दूसरे नंबर पर बन गया आपका कोलकाता नाइट राइडर्स, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है। आईपीएल इतिहास का दूसरा सबसे बड़ा टीम स्कोर किसने बना दिया? कोलकाता नाइट राइडर्स ने, ठीक है। चलिए तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ये देखिए तो यहाँ पर आईपीएल से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट चीजें मैं बता देता हूँ। कल ए, कल इसने कोलकाता नाइट राइडर्स ने लगभग 271 रन कुछ ऐसा बनाया था, ठीक है, अभी अभी कुछ दिन पहले।
271 था शायद, मुझे अच्छे से कंफर्म नहीं है, एक बार आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आईपीएल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता देता हूँ। आईपीएल का प्रथम जो संस्करण है साथियों 2008 में शुरू किया गया था बच्चों, याद रखिएगा। पहले संस्करण में कुल आठ टीमों ने भाग लिया था साथियों, और आईपीएल का प्रथम संस्करण किस टीम जीती थी? राजस्थान रॉयल्स ने जीती थी साथियों। और 2023 का फाइनल मैच नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया अहमदाबाद में। 2023 में आईपीएल का कौन सा संस्करण खेला जाएगा? सोलहवां, लेकिन अभी कौन सा चल रहा है आपको? दो हज़ार चौबीस वाला। 2024 वाला जो है साथियों आपका वो सत्रहवां संस्करण है, याद रखिएगा, ठीक है। सत्रहवां संस्करण था। आईपीएल 2023 में कुल कितने टीमों ने भाग लिया? दस टीमों ने, और जो है आपकी 2024 में भी दस टीमें ही भाग ले रही हैं, ठीक है ना। और 2023 का जो खिताब जीता है चेन्नई सुपर किंग ने जीता था गुजरात टाइटंस को हराकर। इन्हीं के बीच में भी पहला मुकाबला भी हुआ था, ठीक है, चेन्नई में एम चिदम्बरम स्टेडियम में पहला मैच 2024 का आईपीएल खेला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्ब्स की न्यू बिलियनियर 2024 सूची में शामिल रेणुका जगतियानी किस कंपनी की चेयरपर्सन है ये? तो यह है लैंडमार्क ग्रुप की चेयरपर्सन है, ठीक है। चलिएगा, Tata group, TCS group, Reliance group, इन सब के बारे में मैं आपको कल की वीडियो में शानदार तरीके से बताऊंगा, ठीक है। फोर्ब्स की 2024 की रिच लिस्ट में रेणुका जगतियानी लैंडमार्क ग्रुप को आगे बढ़ाकर बुलंदियों पर पहुंचने में अहम भूमिका निभाई है, ठीक है। चलिए इनको बता दें साथियों, ये जो रेणुका है इनको 2007 में outstanding Asian business woman of the year और 2012 में business women of the year जैसे पुरस्कार से इनको सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बच्चों, हाल ही में यूथ बॉक्सिंग वर्ल्ड कप 2024 में भारतीय दल ने कितने पदक जीते हैं? तो साथ ही यूथ बॉक्सिंग वर्ल्ड कप 2024 में भारतीय दल ने साथियों यहाँ पर जीत लिए हैं टोटल 26 मेडल जीत लिए, तो ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में दुनिया की सबसे शक्तिशाली लेजर कहाँ बनी है? सबसे पावरफुल लेजर जो बनाई गई है साथियों वो आपकी रोमानिया के अंदर बनाई गई है, ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दुबई में हाल ही में साथियों दुनिया की पहली एयर टैक्सी की शुरुआत की गई है। दुनिया की पहली एयर टैक्सी की शुरुआत की गई है साथियों आपकी कहाँ पर? दुबई के अंदर, ठीक है। दुनिया की पहली एयर टैक्सी कहाँ पर चली है साथियों? आपकी दुबई के अंदर जो है चलाई गई है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नेपाल जो है साथियों आपका, नेपाल भारत का यूपीआई अपनाने वाला पहला देश बना है। भारत का यूपीआई अपनाने वाला पहला देश बना है, यूपीआई अपनाने वाला फर्स्ट कंट्री बना है, ठीक है। और इंग्लैंड से रिलेटेड आपको अगर कुछ फैक्ट याद हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा इंग्लैंड से रिलेटेड, ठीक है ना। चलिए ये देखिए दुनिया की सबसे शक्तिशाली लेजर है, ठीक है। तो रोमानिया के बुखापेस्ट में साथियों, बुखारेस्ट में इसमें जो है उच्चतम शक्ति 10 पेटावाइट्स तक पहुंचने के बाद एक विश्व प्रीमियर को चिन्हित किया है।
इस लेजर के दो, ये सब चीज़ें आप मत जानिए, ये सब उतना ज़रूरी नहीं है, ये सब आपको याद भी नहीं रहेगा डाटा, ठीक है। इतना डेटा जानिए जो कि इंपॉर्टेंट है। हाल ही में विश्व के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति का निधन हो गया है, उनकी उम्र क्या थी? सबसे उम्र दराज जो व्यक्ति थे साथियों उनका निधन हो गया, उनकी उम्र थी साथियों टोटल 114 वर्ष। 114 वर्ष के व्यक्ति का निधन हो गया है, सबसे दुनिया के सबसे उम्र दराज बुजुर्ग व्यक्ति थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है, ठीक है। ये देखिए फोटो में। और याद रखिएगा जुआन विंसेंट पेरे जिनका नाम था, ये दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति के रूप में प्रमाणित किया गया था, ठीक है। और इनको जो है घोषित किया गया 4 फरवरी 2022 को, ठीक है। और उनका जन्म हुआ था 27 मई 1909 को वेनेजुएला के, वेनेजुएला के हैं ये, ठीक है, याद रखिएगा। और इनका हाल ही में निधन हो गया है 114 वर्ष में। किस देश के हैं? वेनेजुएला के हैं। इनके 114 वर्ष उम्र थी। चलिए अब आज का स्टेटिक जीके का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका प्रमुख पुरस्कार और सम्मानों से रिलेटेड मैं फटाफट से करा रहा हूं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहला और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र वालों को दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी साथियों? 1965 में इसकी शुरुआत हुई थी बच्चों। हाल ही में किसको दिया गया? गुलजार जी को दिया गया, जो कि प्रसिद्ध उर्दू कवि हैं आपके। और साथ में दिया गया किनको संयुक्त रूप से दिया गया है आपके? जगत गुरु राम भद्राचार्य जी महाराज को दिया गया, राम, राम भद्राचार्य जी महाराज जी को दिया गया, ठीक है, जो कि तुलसी पीठाधीश्वर है, यह नाम याद रखिएगा। अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है? खेलकूद से रिलेटेड, वेरी इंपॉर्टेंट है। किस क्षेत्र में साधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? ये दिया गया है विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है साथियों शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार, ठीक है। नेक्स्ट आपका ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, लेकिन ये वर्ल्ड स्तर पर है। नॉर्मन बोरलाग पुरस्कार दिया था कृषि क्षेत्र में। देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो हरित क्रांति के जनक हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हरित क्रांति के जनक कौन है साथियों? नॉर्मन बोरलाग हैं, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा क्वेश्चन कि भारत में कौन है हरित क्रांति के जनक, भारत की बात की जाए तो भारत के हैं एम एस स्वामीनाथन बच्चों। एम एस स्वामीनाथन कौन है? एम एस स्वामीनाथन साथियों, इनका हाल ही में निधन भी हो गया है। आपको बता दें कि एम एस स्वामीनाथन को हाल ही में भारत रत्न पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की, की गई है, ठीक है ना। राष्ट्रीय एकता पर बनी सर्वोत्तम फीचर फिल्म को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है? नरगिस पुरस्कार से दिया जाता है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार किस देश द्वारा दिया जाता है? फिलीपींस के द्वारा दिया जाता है। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को आपका एशिया का नोबेल कहा जाता है, एशिया का नोबेल कहा जाता है साथियों रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को। एग्जाम में कई बार जो है आपके क्वेश्चन ये बन चुका है एसएससी रेलवे एग्जाम में। साथियों मैं बार बार यही कहता हूं, आप लोग हमारी क्लास जरूर अटेंड किया करिए। जैसे मैं क्वेश्चन बताता हूं सेम वही डिट्टो क्वेश्चन बनता है, क्योंकि इतना अनुभव है साथियों पिछले 10-12 वर्षों से पढ़ाने का, हर एक क्वेश्चन याद रहता है किस एग्जाम में कहां से उठाए जाते हैं। पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? पत्रकारिता क्षेत्र में दिया जाता है साथियों। कलिंग पुरस्कार दिया जाता है, विज्ञान का लोकप्रिय पुरस्कार है कलिंग अवार्ड साथियों, ठीक है ना। चलिएगा अगला है, किन उपलब्धियों के लिए ग्लोबल 500 पुरस्कार दिए जाते हैं? पर्यावरण प्रतिरक्षा के लिए दिए जाते हैं। नेक्स्ट आपको धन्वंतरी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? उत्तर है चिकित्सा क्षेत्र में साथियों धन्वंतरी पुरस्कार दिया जाता है।
सरस्वती सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य के क्षेत्र में। अभी हाल ही में साथियों आपका प्रभा वर्मा जी को, प्रभा वर्मा जी को साथियों हाल ही में जो है आपका सरस्वती सम्मान जो है दिया गया है, याद रखिएगा प्रभा वर्मा। लेटेस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, सारी चीजें मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ। नोबेल पुरस्कारों की स्थापना किस देश ने की थी? स्वीडन ने की थी साथियों। नोबेल पुरस्कार किसकी स्मृति में दिया जाता है? अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में दिया जाता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार कब से प्रदान किया जाता है? उन्नीस सौ पैंसठ में प्रदान किया जाता है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ठीक है ना। खेल प्रशिक्षकों को द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना की गई थी द्रोणाचार्य पुरस्कार के साथियों, याद रखिएगा, ठीक है। नोबेल पुरस्कार कब आरंभ किए गए थे? उन्नीस सौ एक में आरंभ किए गए थे। भारत रत्न और अन्य राष्ट्रीय सम्मान का आरंभ कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में। भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत नाइनटीन फिफ्टी फोर में हुई थी। इस बार टोटल पांच व्यक्तियों को दिए जाने की घोषणा की जा चुकी है। टोटल तिरपन व्यक्तियों को दिया जा चुका है, दे, दिया गया है, ठीक है। साथियों सारे डेटा याद रखिएगा। रेगुलर स्टूडेंट जितने भी एग्जाम दे के आएंगे सब बोलेंगे सर काफी ज्यादा क्वेश्चन आपके प्रश्न आता है। सीवी रमन को किस वर्ष को नोबेल पुरस्कार मिला था? उन्नीस सौ तीस में मिला था साथियों, रमन इफेक्ट के लिए मिला था। और आपको बता दें साथियों कि प्रतिवर्ष विज्ञान दिवस भी जो मनाया जाता है प्रतिवर्ष, ठीक है, अट्ठाईस फरवरी को प्रतिवर्ष मनाया जाता है भारत में विज्ञान दिवस। रमन इफेक्ट की खोज की थी अट्ठाईस फरवरी को, उसी दिन जो है प्रतिवर्ष विज्ञान दिवस मनाया जाता है। मैन बुकर पुरस्कार के लिए किन दो लेखकों को दिया जाता है? राष्ट्रमंडल और आयरलैंड से अंग्रेजी लेखक को दिया जाता है, ठीक है ना। चलिए अब फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं हमारा कल वाली क्लास का। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा। पहला क्वेश्चन का रिवीजन देखिए, ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से, पूरा कंसंट्रेशन के साथ। एसोचैम के नए अध्यक्ष कौन बने साथियों? आपको याद होगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका संजय नायर, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कोंकण रेलवे कॉर्पोरेशन के नए सीईओ कौन बने हैं? और हाँ, टेस्ट की तरह भी सॉल्व किया करिए साथियों, दस क्वेश्चन आपका टेस्ट की तरह भी रहता है, तो प्लीज आप लोग सॉल्व किया करो यार, ठीक है। सॉल्व करेंगे तो आप ही का फायदा रहेगा, आपको पूरा एक एक चीज याद रहेगी, ठीक है ना। कोंकण रेलवे कॉर्पोरेशन के नए सीईओ बन गए प्यारे बच्चों संतोष कुमार झा। नेक्स्ट है, टाटा इंटरनेशनल के नए एमडी कौन बन गए हैं साथियों? उत्तर हो जाएगा राजीव सिंघल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हाल ही में किसे राष्ट्रीय प्रसिद्धि पुरस्कार मिला है साथियों? डॉक्टर कार्तिक कोमरी को दिया गया है। हाल ही में अब्देल फतेह अल सीसी किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो ये फिर से तीसरी बार मिस्र के राष्ट्रपति बन गए हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में भारत के शीर्ष रैंक वाले शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? अर्जुन एरिगेसी को बना दिया गया है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किस देश को दो डोर्नियर विमान सौंपे हैं? तो ये Guyana, option D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन संकल्प निम्न में से किससे संबंधित ऑपरेशन संकल्प साथियों? समुद्री सुरक्षा से, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय खो खो चैंपियनशिप का पुरस्कार किस का टाइटल किसने जीता है साथियों? महाराष्ट्र ने जीत लिया, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मियामी ओपन 2024 का पुरुष एकल का खिताब किस टीम ने जो है जीता है साथियों? उत्तर हो जाएगा जैनिक सिनर, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका, हाल ही में किस राज्य के पंद्रह उत्पादों को जीआई टैग दिया गया है? तो उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी एटीपी रैंकिंग में दुनिया के सबसे उम्रदराज नंबर वन खिलाड़ी कौन बन गए हैं साथियों? ये बन गए हैं नोवाक जोकोविच, ठीक है ना। चलिए आज का होमवर्क क्वेश्चन है, भारत की पहली एआई आधारित फिल्म का क्या नाम है? बताइए कमेंट सेक्शन में। बाकी ऑप्शन अगर आप बता सकते हैं तो प्लीज जरूर बताइए, क्योंकि मैंने चारों ऑप्शन को आपको पूरा समझाया था, ठीक है ना। चलिएगा बच्चों, क्लास तो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करने के बाद कमेंट कर दीजिएगा, प्यारा सा मोटिवेशन हमारा हौसला बढ़ाने के लिए बच्चों। और इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और शाम को पाँच बजे जरूर मिलिएगा लाइव क्लास जनरल साइंस क्लास में। टोटल पचास क्वेश्चन कराता हूँ जबरदस्त तरीके से, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़िए ताकि आपको मॉक टेस्ट की तरह इसको सॉल्व करिए और देखिए आपकी ऑल इंडिया रैंक क्या है, ठीक है। तो पूरा आपका जो है ऑल एग्जाम के लिए जो है जनरल साइंस की क्लास चल रही, प्लीज़ शाम को पाँच बजे जरूर आइएगा। इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, पीडीएफ परचेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है साथियों, और पीडीएफ फाइल के लिए एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करिए। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके जरूर जाइएगा, ठीक है बच्चों। चलिए कल मिलते हैं फिर से शाम को पाँच बजे जरूर आइएगा लाइव क्लास में। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। शानदार तरीके से अपना पढ़ाई करिए, ज़बरदस्त तरीके से अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद प्यारे बच्चों, जय Bharat। Thank you so much.